आज हम बी अड़ सेपन दियो, पेफर एस्टु जुन 5 और टोपिक आओ हान, अटेंशन, इसके बाले लगट होगे, ड़ इंपोर्ड टोपिक लिए, अटेंशन से जुए जितने सवाल अर परिवाषा, लिशेस ताएं, सब एस्टोपिक रहा हम से, उसको बिस्टाइब करों और जितने भी कोर्शन एटेंशन के आएंगे आपके एक्जाम्स में या इन बोटन के आपके लिए तो जितने भी कोर्शन आएंगे वो इस टॉपिक वारा बेर हो जाएंगे एक आएए सूनी करते हैं आएटेंशन.. पहले साथ प्रफ़म आठान है क्या? तो आठान का अरफ होता है व्यान.. इसी चीज़ फर इति होना.. मतलब हुआएंब। कि किसी चीज़ बार मेם सोचना और उस को और वर इमस्न कर दोर्फोते हैंब। जैसे हम उस उभे कहते हैं कि attention मतलब उस जीश पर आप द्यान को करो यह हो गया आउधान तो आउधान का अर्थ उसर पर दूंद पढ़ेंगी तो आउधान का आप द्यान किसी एक वस्तु बैठती है पर आपना ध्यान करना है जैसे आपकी जरोत हो उसके अंसार कभी कभी ऐसा होता है कि किसी एक वस्तु पर हमें ध्यान करना है कभी बैठती है और कभी भी सैथे अकसर भी सैथे अपना ध्यान के अंजिक करने क्या हो गया तो जब संध्यान किसी चीज को हम लेते हैं तो वह स़लिए एक वस्तु को याद रख पाते हैं कि ध्यान उसको प्राप्ति कर बाते हैं तो यह किया होगा कि अवधान इसलिए एक जट्रे संहियारात्म काड़ा, जो मानव व्योहार के लिए आवश्य है, क्योंकि जब तक हम हमारे जीवें में बहुत सारी भटनाय हैं, बहुत सारी चीजां में प्राप्त करनी होती हैं, बहुत चीजों के बारे में हमें जानना हो होता है, बहुत सारी प्राप्त को हमें पढ़ना होता है, जब तक हम उसके भ्यान के अंध्यत नहीं करेंगे, तब-तक हमें उससे क्या होगा, हमें अपना जो उद्श्य से है, उसकी प्राप्ति नोंदेखाए, तो इसकी रिए है कि वेमानव मन की लिए आवश्य है, और छेतन भूता है बूसमें हम बहुत सारी आसी यादह दूदली हुथ dalam Хerana जो हों इव लगया जागरी है o जाकरी इक होला हमेशा हम और कर तो चेतना को ऑद दूद्र Spam हमें सो और प्रत उमन के हैं और ही वेधन विशो का ज्यान धूस्या रात है तो हम यह जान पाएंगे कि किस चीज़ के बारे में में सोचना है या अपना ध्यान किस वस्तू पे जाविद करता है। जाल भी जाल के तो यह जानियों के बारे में जनकारी पकलते हैं। अब हम आगे पढ़ेंगे आउधान की परिवाशा जानते हैं कि हरेक अपिक में यह तने का पड़ते हैं। इतनी भी हमारी जो एजुकीशन है उसमें हमारी सिख्षा वीदों ने अलग अपने विचार तो जो भी आपका टॉपिक पढ़ेंगे तो उसकी परिभाशाएं उन्हों में उज़ी हैं तो उसी परिभाशाएं के अंतरदर खमाते हैं इन कुछ शिख्षा वीदों के विचारों के बारे इता है जिसमें डंबिल ने क्या कहा है यह सुनिया तो अटेंशन इस दा कॉंसेंट्रेशन आप कंसस्नेस अपान वान अब्जट रेदर दें अपन अनधर यह तो ने क्या कि किसी दूसरी वस्तु के वजाएं एक ही वस्तु पर शेतना का खंदरी करार अधान है मतलब एक समय में आप एक ही चीज पर अपना ज्यान ध्यान रिजल देंटरियेशन के करेंगे तो यह काल यह जागा सफट होगा यह धान्वील का भीज़ाओ है दूसरा हम आते हैं आपके अप्जार एक प्रोसेस अप्रोसेस अप्जेट और फॉड़ क्लियरली विपोर दमाई यह आप अधान विचार की किसी वस्तु को मस्तिष्ट के सामने असपष्ट रूप से उपवस्तित करने की प्रतिया है किसी वस्तु को मस्तिष्ट के सामने मतलब आप जो सोचते हैं वह पहले उसका जो विचार हम जिस तीफ पर चैन्दरी ध्यान करना चाहते हैं तो जो विचार पहले सोचते हैं वह हमारे मस्तिष्ट के साथ असपष्ट रूजाता है तो यह राज का विचार अब हम आते हैं व activity of the mind. अब कहते हैं एनलम एक सेख़ा है आणि मतरिष्ट की से देखा जाएं। किसी तरी श्टीबोंट से देखा जाया तो अंतिम पिस्थे सार आउधान को प्रहिनाजमक करिया है तो मातलब हम जब ध्यान लगाएंगे तो उसके अंतिम प्रक्रिया जो यही होगी तो उसमें से तो निकलेगा कि उसमें से कुछ नँपुछ हमारा जो जो हम सोचते हैं ये हुगा झाल इनलमन अब हम ऑधान की विशेस्थान के बारे से अभी से अर्थ और पřियासर कदा अब हम आधान की विशेस्थां पर कि पहला कॉन है मांसिक शक्रियता। तों किसी भी वस्ता अथ्वा विचार आदि पर आधान होने के लिए मानसित शक्रियता आवस्य दिखतर करें जी प्लाजमा वस्तु के प्रति अगर हमको पे लगाना है तो जो मांसी करी उस वस्थ투 के अद्वा विचार कंख द्यान लगाने के लिए आवधाल के लिए मथानों करें मांसी सपरियता आवश्यता हे सता ही, सारेलिक एवम अद्वादिक तक पड़ता है किसी वस्तू या किसी विशय या किसी व्यक्ति जिसके बारे में हम सोचना या किसी विशय के बारे में या किसी टॉपिक बग के बारे में किसी भी चीज के बारे में अगर हम ध्यान से पर प्रसंट्रिशन चाहते हैं तो इसके लिए हमारा सारीरी के और मानसिक, मतलब दोनों चीजों का तखपर होना अश्याथ है केवल हम मानसिक रूप से ही उसको नहीं क्योंकि वाढ़ा अलग काम करेगा और मस्तिस्क काम करेगा तो हम अगसि को प्राप्ट करेंगी उसके उतीया उसको इसके जो सि rolढ़ा इधान की विशेशता कि अध्यान का संगुचित विश्ठार क्या है तो अध्यान का संगुचित विश्टार अनुस्त अने गवस्था लिहॉफ पर लियान के अंधित कर जाता है सब्सक्राइब तो आउधान की चंचलता क्या है तो आउधान बहुत चंचलता है क्या होता है कि सबसे पहले जो हम सोचते हैं कि ध्यान लगाना इतुप मुश्किल काम है किसी चीछ करना बहुत आसान काम लिए तो चंचलता क्या हो थी हम की वस्तु भीमारे में वहुषते हैं इस पर ध्यान लगाएं फिर हमारा मंच हो है भटकने लगता है वह मासित अलग अलग चीजों पर हमारा ज्यान जाने लगता है तो हम बहुत उसको कंसंट्रेट अपने सोच से उसक करते हैं उसको एक जगा पर क्यादेर करते हैं जिसमें हमको परिश्व करना पड़ता है तो आथान की चंचलता में आता है छायना आत्मक प्रक्रिया तो अधान जो है या ध्यान जो है वो एक चैनात्मत प्रकषिया है बोक्ति अपनी दूची की अनुसार और अधान कें जो हमती हैं नुसरे अजाए बात उसको हमनों चूच करते हैं कि हम इसको इसी चेज पे अमरा दियान करने करता है तो जब इसे लिए वह एक चयनात्म प्रिक्रिया बेच्टिर्या आप्मी रूची के अंतार अधान करने करता है इसे उसका कोई प्रोयोज़क या उद्देश से सीथर होता है पहले हम अद्धिर्श सिमीर्धारिद करते हैं, हमको इस exam में पास होना है, कहते कहते हैं सब्सक्राइब करना है, पद्धान कि प्रापती चाहिए, यह जरूर्ष सिours चयन करते हैं ता फिर ध्यान से अरह किले के सब्सक्षिएौन और और आद्धान की अइस्थिरता Nikodati प्राय और इस्थिर होता है यह वातावरण की अन्यकार को हतलब जैसे कि जिस चीज़ पर है कभी जैसे हम अध्यान लगाने आज पढ़ने बैठे बहुत अच्छे से सब मूर बना के क्या पढ़ते हैं आज इस चीज़ को टॉपिक को खदम कर देना लेकिन होता है कि कुछ ऐ कशट perlu जाता जाए घर में फिना मारा ध्यान उसके चला घाता यह टेवीचिन लगता यह कहीं घाने लगता यह कुछ ऐलती हो जाता है तो इस अंधर कि लेखिए क्या होता है कि और फीर के शेशाछछ है कि तो यह जो ही सब एसके आदeme गानी की जुक winners a पहले हम उद्देश और द्धारित करता है फिर वह जो होता है क्योंकि वह अधारित प्रयोजन के हम कोई ध्यान नहीं लगाते हैं इसलिए ध्यान जो है वह प्रयोजन जुक्त होता है अब आते हैं जेतना आधारित अधान तो जेतना हम नासिक चैतना नहीं हो तो इसके क्या आ कि इसके जरप होगी तो यह कि यह क्या होता है? पिर जब हमको उसकी जरप होगी तो वह हमें उसके उसका हम विस्तेमाल कर सकते हो यह कहले एन्धियों का समयूजन सुरभीजार, मुद्र ओधान केंदृत करने में इंध्रियों, मुद्रः इम प्रिकल समीुष्या, आधिवाता वान के तथी समायोजन करें तो आधान में समायोजन आवस्टाइब